हेलो गाईज आपका स्वागय थे आपके अपनी यूट्यूब चैनल मैत महान में आज हम इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं चक्रवर्धी व्याज यानि कंपाउंड इंट्रेश्ट के इंपोर्टेट कोईश्चन अगर आप अच्छी तरीके सीखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो में अंतर तक बने रहना होगा ताकि आप अच्छी तरीके से कंपाउंड इंट्रेश्ट यानि चक्रवर्धी व्याज के सवाल लगा सकें वो भी ट्रीक के साथ बिना किसी फार्मूला के आई आपको लिखाते हैं क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने लिखा हुआ है यदि दर 15 परतिसत समय एक वर्ष छे महा तथा चक्रवर्धी व्याज 9.45 रुपिया हो तो मूलधन ग्यात करें देखिए पिछले वीडियो में आपको हमने सिखाया था दो वर्ष के लिए चक्रवर्धी व्याज निकालना हो या मूलधन निकालना हो इस वीडियो में समय दे रखा है एक वर्ष छे महा यानि ये समय है दो वर्ष से भी कम तो इस परकार के सवाल को कैसे लगा पाएंगे ओभी ट्रिक के साथ देखिए सबसे पहले क्या करेंगे 15 परतिसत को बदलेंगे भिन में तो 15 परतिसत को जब भिन में बदला जाएगा तो आएगा 3 बटे 20 अब देखिए आपको करना क्या है जो बटे वली संख्या है 20 इसका करना है आपको स्कॉयर अगर समय दो वर्ष हो या दो वर्ष से कम हो यानि एक वर्ष से समय अगर जाता है एक वर्ष एक महा हो एक वर् तो क्या करना है जो परतिसत को हमने भिंद में बदला है इसकी जो बटे वाली संख्या है इसका स्कॉयर करना है तो 20 का स्कॉयर केतना होगा 400 400 यहां पर लिख लेंगे ठीक है यह मान के चलते हैं कि यह मूल धन है ठीक है अब क्या करेंगे पहले वर्स के लिए और दूसरे वर्स के लिए 3 मटटे 20 निकालेंगे इसी 400 का तीन मटटे 20 तो देखें 400 का जब तीन मटटे 20 निकालेंगे तो 60 आएगा कैसे आएगा देखें 400 का 3 petits जब निकाला जाएगा 0 से 0 कर जाएगा 2 एक कम 2 2 दून चार, 2 जीरो 0 20 की गुणा 3 में करेंगे 6 आएगा तो देखिए जो पहल्य वर्स के लिए वही ब्याज के लिए आएगा यप lug साय साधॅध talk अब क्या करना है जो ब्याज लगा हुआ है पहले वर्ष पे साथ प्या इस पर भी निकालना है तीन वटे बीस तो इसका जब तीन वटे बीस निकालेंगे तो आएगा नौ कैसे देखिए साथ का तीन वटे बीस निकालना है जीरो से जीरो कर जाएगा तो एक कम दो दो तीन चैर और तीन तीन नव रुपिया आ गया यूनिट में है ये अब देखिए चक्रवर्दी ब्याज दे रखा है नव दुसमलो चार पाँच रुपिया जबकि यहाँ पे चक्रवर्दी ब्य है शाठ प्लस साठ एकशोभीज हो नव एक Kollegin यहाँ फिर लिखा क्या है एक वर्स एक वर्स साथ माहर तो धे ये पूरे वर्स साल यानि एक वर्षका है 79 रुपिया कितना है 79 अगर हम इसको भाग कर दें 12 से तो एक महीने का निकल के आएगा पूच्छा कितने का है 6 महीने का तो गुणा 6 से कर देंगे 6 कम 6 621 दो एक कम 2 2 3 6 2 चक को 8 बचा एक बढ़ाएंगे कि पॉइंट हो जाएगा 10 दो पंजे 10 लगाएंगे 0 कितना आजाएगा 34 दसमलो 5 0 जब 60 में इसको जोडेंगे 60 और 34 कितना होगा 6 और 30 90 4 94 दसमलो 5 0 रुपया यह यूनिट में आया है किसमें आया है यूनिट में अब देखिये सवाल में चक्रवटती व्याज कितना दे रखा है 9 4 0 जबकि हमारे हिसाब से सवाल के हिसाब से कितना आया है 94.50 रुप्या तो हम क्या करेंगे एक यूडिट का मान निकालेंगे इसको बराबर में रिखेंगे 9.45 एक यूडिट का मान निकालना एक बराबर 9.45 बटे 94.50 अब देखें क्या करेंगे 10.50 हटा देंगे 10.50 से 10.50 कट जाएगा कि बराबर अंकों पे लगा हुआ है 945 इक कम 945 इक कम बटे में 0 है तो एक यूनिट का मान आया एक बटे 10 अब जो भी पूच्छा हुआ है आप निकाल सकते हैं क्या पूच्छा हुआ है मूल धन पूच्छा हुआ है अगर मूल धन पूछा हुआ है पुछा है, पुछा हुआ है मूल धन को बोलते हैंvals तो मूल धन अमने कितना माना है? 400 विसकि गुणा करनी है? एक बटे क्योंकि unit में ये unit में है तो गुणा करते हैं तो 0 कर जाएगा कितना जाएगा? 40万 तो जो मूल धन है वो आ गया 40 रुपिया यह हो गया इस सवाल का आंसर उमीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि एक वर्ष छे महां का ब्याज कैसे निकाला जाता है ट्रिक के साथ चलिए बात करते हैं कोईश्चन नंबर 2 की बहुत ही गजब का कोईश्चन है इसलिए कि आपको इस वीडियो में अंत तक बने रहना है और ट्रिक के साथ ऐसे बहतरीन से बहतरीन कोईश्चनों को लगाना सीख जाना है आई आपको सिकाते हैं कोईश्चन नंबर 2 कैसे लगा जाएगा देखिए कोईश्चन नंबर 2 यदि 10.12 परतिसत समय एक वर्स चार महा तथा चक्र रदिव्याज 1100 रुप्या हो तो मूल धन ग्यात करें देखिए जैसा आपको सवाल हमने पहला लगवाया है वैसा ही सेम सवाल है कैसे करना है देखिए सबसे पहले जो परतिसत लिखा हु एक बटे आठ आएगा अब यहां पर समय अगर एक वर्स से जाता है तो यह जो बटे वाली संख्या इसका स्क्वायर करके लिखना है तो आठ का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा 64 इसको मान लेना है कि मूल धन है यह किवल यूनिट में ठीक है पहले वर्स के लिए और दूसरे वर्स का एक बटे आठ निकालना है तो चौंसर का एक बटे 8 निकालेंगे यहनि आठ से भाग करेंगे तो आठ ही होगा क्या होगा आठ ही यहनि साधान ब्याज बराबर रहता है पहला वर्स हो या दूसरा वर्स हो या तीसरा वर्स हो अब इस आठ रुपिये पर भी क्या करना है एक बटे आठ निकालना है तो आठ का एक बटे आठ निकालेंगे तो एक आएगा ठीक है यह अभी यूनिट में है अब देखि साल का पूरा ब्याज कितना है आठ है प्लस दूसरे वर्स के चार महीने का ब्याज लेना है तो दूसरे वर्स का ब्याज है कितना 9 उर्पिया यूनिट में ठीक है अगर 9 उर्पिया पूरे साल का ब्याज है तो 12 महीने का कितना होगा 12 से भाग करेंगे गुणा करेंगे उसके बाद 4 से, तो 4 महिने का होगा, 4 एकम 4, 4 तियां 12, 3 एकम 3, 3 तियां 9, कितना यूनिट आ गया, 3 यूनिट, तो 8 में 3 जोड़ेंगे, कितना जाएगा, 11 यूनिट आ जाएगा, ये यूनिट में है, जबकि सवाल में चक्रवरधी ब्याज दे रखा है, 11 1100 रुपिया, तो हम क्या करेंगे, एक यूनिट का मान निकाल लेंगे, 11 एक कम 11, 11 एक कम 11, 1100, 1100, एक यूनिट का मान आ गया, 100 रुपिया, ठीक है, अब जो भी पूछा हुआ है, उसका आप मान निकाल सकते हैं, मूल धनी पूछा है, यानि प्रिंसिपल, मूल धन पूछ है प्रिंस्पल पूचा है हमने कितना यूनिट वाना है चौंशक यूनिट इसमें गुणा कर देंगे एक सो की कितना जाएगा छे हजार चार सो रुपिया देखिए किसी भी संख्या में अगर आपको दस से गुणा करना हो तो वो संख्या लिख करके एक जीरो लगा दे और अगर आपको सो से गुणा करना है ये एक सो से करना है तो दो जीरो लगा दे अगर एक हजार से करना होता तो तीन जीरो लगा द में आगे होगा कि कैसे आप इस परकार से ट्रिक के साथ लगा सकते हैं चाहे एक वर्ष तेहित्तर दिन का ब्याज निकालना हो या एक वर्ष जितने भी महीने का ब्याज निकालना हो तो अगले वीडियो में आपको सिखाएंगे एक वर्ष तेहित्तर दिन का एक वर्ष और अब यह समय जितना भी दे रखा होगा इस परकार के सवाल जो बहुत ही अच्छे सवाल होंगे यह बहुत ही अच्छे सवाल थे अगर आपने इनको सीख लिया है अगर दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो ट्रिक पसंद आई हो तो चैनल को सब्क्राइब कर जेगा और वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर सेयर कर दीजेगा और बैल आइकन की घंटी दबा लीजेगा ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो डाले जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे फिलाल दोस्तों इस वीडियो में आज इतना ह इससे आगे मिलेंगे आपको मगली वीडियो में कुछ नई ट्रिक के साथ ठैक्स जैहिंद जैभारत